सब्सक्राइब करांगे कि आज केड़े चार सवाल अपा मुक्त औरते शामिल कलने ने प्रोग्राम दे विच सब्तो पहला सवाल रहेगा कि कॉंग्रस हती अकाली दल उम्मीद वारा दे नावां दे अलान उले के आखिर पच्छड के ओरहियां ने दोवे पार्टियां की ने इना दोवे पार्टियां दे टिक टान उलेके अंदरू नी रोले दूसरे सवाल दीजे कर गाल करिये ता पंजाब दे चोन अखाडे विचो नवजो सिंग सिदू दी गैर हाजरी दा कॉंग्रसी खेमे ते किस तर काफी है इंडिया गट जोड़ दी जड़ी पर्मी महा रैली होई दिली देवी चीज़ा पंजाब हर्याना दे दिली दी सियासत ते किस तरह दासर पेंदा नजर आएगा सो शुरू कर दे कि करके इना सारे ही सवालां दे ऊपर तोड़े जड़े अनलसीज है जो विचार है इसे उपर सवाल पहला अगर ऐसी देखिए ताडलासी आमादमी पार्टी ने आठ अते पार्टी जंता पार्टी ने हुन तक छे उमीद वारां दे नावादा इलार कर द के और इज़ा असर किस रूप विच तुसी देख देओ के जो पिछड रही है दो में पार्टी के आपने उमीद्वारां दे ना दे लानू लैके किस तरह दा असर इना दे इस फैसले दे पैसागदा है उमीद्वारां दी सूची हले तक जारी ना करना हरजो जी ये सवाल तो अड़ा बहुत जादा आहमियत वाड़ा है देखो पंजाब दे वेच जादा समा सत्ता चरही है अकाली दल और कॉंग्रस दो में कदे कॉंग्रस कदे अकाली दल कॉंग्रस दी सरकार हट दी सी ते अकाली दल होंदा सी हलाकि अकाली दल गठ जोड़ च ॐ कि धिए पी 6 सीटाँ आम आदमी पारटी ने 8 सेटां आपने उमीदवार आदमी पार्टी पर देख्या जावे तो न भीक्रण सनल्हें आम आदमी पार्टी और पार्थी जंता पार्टी चोन परचार कर रहे ने उमीदवारां देना उन्हादी उमीदवार लोकांच जारे ने ब्रात लाड़े बिना नहीं सजदी अकाली दल और कॉंग्रस वी चोन परचार कर रहे ने पर उन्हाद उमीदवार पता नहीं कौन है सो इस करके विदिवत रूप देवेच आम आदमी पार्टी और पार्टी जनता पार्टी ने ता अपने उमीदवार उतार थे बहुत सारीयां सीटना थे पंजाब देवेच उन कांगरस और अकाली दल पिछड़े पाहिने ज़़की मन्या ये जानदा सीगी पंजाब ये मुख मकाबला इना दोना पार्टी इने वेच होनदा है पर इस वार जहे संकेत हाल दी कड़ी नहीं है इन नहीं लग रहे हैं इस वार पंजाब्च के मुख मकाबला अकाली दल और कांग्रस चो होएगा इन ओधे दिना दे विच तस्वीर सपष्ट होएगी के मुख मकाबला होया किना दे विच पहली दूजी था ते आए केड़े ने पर मैं इन जरूर कहूंगा के कल जड़ी महा गठबंदन दी रैली सी ओ दे विच जिस तरह दे इशारे अपने पाशंच दे गए मलके अरजन खडगे कांगरस पार्टी और आम आदमी पार्टी दे विच पंजाब दे विच भी नवे सिरेतों एकठे होन दियां संबावनावा तलासियां जा रही आने अरवंद केजरिवाल जेल दे विच ने उनाधे नाल जेल दे विच जरूर मलके अरजन खडगे दे थे सनेहे ने जिड़े उनाधे पतनी या उनाधे हूर साथियां दे जरीए पहुंच सक्डे ने हो सकता है पगवंतमान और होर जड़े आमादमी पार्टी दे वड़े लीडर ने अर्विंद केद्री वाल तो बाद पगवंतमान एक को एक मुखमंतरी ने आमादमी पार्टी दे और वड़े चेरे ने स्टार परचार रखने और मेंनु लगदा है कि पर वंतमान दी जिम्मेदारी है कि यो कांग्रस नाल ताल मेल जरूर करनेंगे कि पंजाब चुकी असी नमें सरे तो विचार कर सकते हैं ये सवाल बहुत वड़ है ये भी एक कारण हो सकता है कि कांग्रस पार्टी ने अपने उमीद वारां दे नामादा एलान हले नहीं कीता वी असी इंतजार कर लिए कत्ती मार्च दी रैली और कत्ती मार्च दी रैली चे उनना ने इशारा तकीता है अगर कांग्रस और आम आदमी पार्टी ने इस मंचते गल अगगे तो रन दी गल व्योंत बना ली कि असी जरूर नवे सरे तो सोचिए कि की असी पिजाब चे कटे होके चल सकते हैं अगर जहां हंदै ते फिर कांग्रस दी आ टिकटा होर लेट हो सकत दियांने आम आदमी पार्टी दे जिड़े पंच चेरे एलान कीते जाने बाकी ने छे जिलंद राड़ा पाके फिर हो सकता है कि ओछे दियां छे सीटां बारे पुनर विचार वी करे आम आदमी पार्टी कांगरिसनल मिलके कि जे असी कठे होके लड़ना है ते केड़ा फार्मूला उदा बनाया जावे ये भी हो सकता है कि आम आदमी पार्टी अपनी असारी हैं सीटां वापस लेके नमे से तो सला मश्वरा करे एक अल हजे आखी लग दी है पर स्यासदे विच कुझ भी संबब है टिकट मिलन तो बाद सुशील कुमार रिंकू पार्टी बदल गे और मैं देख रहा सी महा गठ जोड बनन तो बाद कॉंगरस दे ओफिशल पेज तों कॉंगरस दे दिकारिक पेज तों पग बनतमान दी स्पीच शेर कीती गई इंडिया गठ जोड दी रहली तों एदा मतलब है के परानिया प्लिटिकल दुश्मनिया वी सो चौवी दिया चोणा दे वेच विरोधी तेरा पुला आके अगे वदना चोणिया ने तो इस करके कॉंगरस दे उमीद वा हो जान देने ते कॉंगरस पट्याले तो उनना नो चेरा बना सकती है अगर गठ जोड होंदा है ते फिर स्थितियां की रहन गिया ओबादी गल है पर हाल दी करी कोई गठ जोड नहीं है इस करके डॉक्टर तरमवीर गांदी नो पट्याला तो कॉंगरस दे वेच वड़ा पीडिये दे फरंट ते सारे लोक लड़े नहीं जित सके डॉक्टर तरमवीर गांदी पर इस वार अगर कॉंगरस दोना नो उमीदवार बनांदी है तो मैदान चाह सकते ने हुन गल है कि कॉंगरस नामा दा ऐलान क्यों नहीं कर दी पहली गल कती मार्च दी रैली दा कॉं जेडे पार्टी दे वेच चंगे चेरे ने उनना बारे कोख कीती जा रही है सरवेखन पंजाब जो घुप्त करा रही है कॉंगरस पार्टी कई तरहां दे टैलिफोनिक सरवेखन करा रही है कॉंगरस पार्टी जुबानी सरवेखन कॉंगरस पार्टी वेलों करवाई जा ने तांकि केड़ा कैंडिडेट जित्दाद देखना है पिछे दे बढ़ियां चर्चावा हुई यां परताब आजवा ने ता कहा रिता कि लुद्याने देवेच कांग्रस पार्टी को ले डिडियां रिपोर्टां सी रवनीत बिटू दो लग तो पिछे चल रहे थी उन बा सिंग डिमपा ये चार पंज जहें मेंबर पार्लिमेंट ने जिनना दियां टिकतां ते ग्रीन सिगनल है लेकिन सूची क्यों नहीं जारी कीती जारी ओधे पिछे चार पंज कारण है में नू लग दाए अगर कती मार्च कल दी रैली तो बाद होन आम आदमी पार्टी और क कांगरस पार्टी दे विच कोई कमेटी घुप्त तोर ते कम शुरू कर दी है मिलके चोना दे लई लड़न दा ता ये सूची होर लेट हो सक दी है और अगर हुन कांगरस दी सूची लेट हुन दी है ते एक कारण मन्या जाएगा के नमें से तो आप ते कांगरस आपस चे स अमल हुन्दे ने अगर हुन्दे ने ते ओदे नाल की उना दा नाम तुरंट इलाने आ जाएगा अगर नहीं भी इलाने आ जाएगा ते एस सुनेहा साफ है कि डॉक्टर तरमीर गांदी नो इससे करके शामल कीता गया है यहाँ हो रहे ने कि उचोन लड़न गे और जिस त बैठक दे विच अकाली दल ने जिस तरह नाल मुद्यां ते स्टेंड लेया उस तो बाद ए तैह हो गया कि अकाली दल समर्थन नहीं करेगा तो बीजेपी अपनी रात तो पी पर शायद अकाली दल जरूर हाले वी उना समभावना माते काम कर रहे है कि कांग्रस पार्टी अपने उमीदवार कदों ऐलान दिया है क्योंकि इस वार अकाली दल दे लई भी स्थिती कैंडिडेटां दे पक्षों बड़ी कुसूती बनी हुई है बीजेपी दे कैंडिडेट वी उडीक रही होनी है शरूमनी अकाली दल हुन छे जिलियां दे विच छे लोग सबा सीता थो झाली तक्षों बीजेपी ने अपने चेरे देते मैंनू लग दल है अकाली दल दी सबतों पैल गड़ी होनी है वे होनी है कि उनना च्य सिताहां ते असी उमीदवार देए जिते बीजेपी और आम आदमी पार्टी ने भी लगपग अपने उमीदवार देदते सो अकाली दल जल्द फरीद कोट, अमरसर, लुद्याना, जिलंदर इना सारे इना सारीयां सीटना थे गुर्दास पूरते भी इना सारियां सीटां ते आपने उमीद वारां दे नामा दा ऐलान जल्द कर सकता है क्योंकि पहले ही ये शनुमनी अकाली दल काफी पच्छड गया इक गल हो रहे जे कॉंग्रस और आम आदमी पार्टी दे विच मुर्तों गट जोड दी किसे संभावना दे चर्चा शुरू ह होई ते फिर ये वी बहुत त्यान देन जो गल रहनी है शनुमनी अकाली दल दे लई के अजेहे हलाता दे वेच एक पासे बीजेपी है और एक पासे कॉंग्रस और आप दा गट जोड है ते की अकाली दल एकला तेरां दियां तेरां सीटां ते जल्द अपने उमीद वार यहां अकाली दल दी कोशिश होएगी कि असी बोजन समाज पार्टी नार नमे सरेतों राब्ता करके गट जोड दी गलनों अगे तोरिये हलाकि बोजन समाज पार्टी नार गट जोड उससे सूरद वेच हो सकता है ज़दों भीबी माया वती एदेली हामी पर देने होना दी एक कारण मन्या जा सकता है और दूसरा श्रोमनी अकाली दल जेतू कैंडिडेटना बारे कपड चान कर रहे है रिपोर्टना ले रहे है सरवेखन कर रहे है दावा हर मंचते कर देने सुकबीर सिंग बादल के पंजाब बचाओ यात्रानू परवाहुंगारा मिल रहे है और पिंडा दे वेच जिस तरह दा सी फैसला कीता पिंडा च किसान दा सानू समर्थन मिल रहे है पर उमीद वारान दी चोन अकाली दल दे लेई वी इस वक्त तेड़ी खीर साबत हो रही है क्योंकि जेतू उमीद वारान दी पार्टी दे वेच काटा है सारी या पार्टीयां तो अकाली दल देख रहे हैं सुखबीर बादल अकाली दल दा प्रदान खुद भी अकाली दल सुखबीर बादल नो वी जेतू चेरे दे तो और तो देख दिया है फिरोज पूरतों एमपी दे सिटिंग और वीबी हर्षमरत का और बादल बठिंडा तो हलाकि कार्ज काल ख खड़ी है तो सब तो वड़ा कारण जी ऐसी कड़िये पूरे पंजाब से सवारे रहे हैं कि वी सो चौवी देली प्लिटिकल पार्टियां कोड़े वड़े काद़े चेरे नहीं हैं अजेहे लीडर नहीं हैं जिना ते लोग प्रोसा करन जिना दी कही ते पंजाब दे हुए है ते नाम दे ऐलान दे विच देरी हो रही है ड़ना जी अगले सवाल देगाल करी ऐसी देख रहे हैं लगातार के पंजाब दी सियासर देविच जो है नवजोज सिंग सिद्धू नजर नहीं आ रहे था चोन अखाडे विच नवजोज सिंग सिद्धू दा नजर न कि नवजोज सिंग सिदू पंजाब दे सियासी पेड़तों हले तक गायब नजर आ रहे ने और क्रिकरजी कमेंटरी जरूर कर रहे ने पर चोन पर चार तो दूर जाना मेरी नजर दे वेच सिर्फ नवजोज सिदू दा फैसला नहीं है जिस तरह नाल पंजाब परदेश कॉंगरस कमेटी दा संगठन पिछले समया दे वेच नवजोज सिंग सिदू दिया चोन मीटिंगा पर चार मीटिंगा ते तंज कसदा रहा शकायत बाजी करदा रहा और उसनू उना दे तडे नू सद्या नहीं जानदा रहा और किजना किदे हाई कमांड ताक वी ये शकाय पचाया पंजाब दे कॉंगरस संगठन ने कि नवजोज सिंग सिदू वक्रियां मीटिंगा ना करन नवजोज सिदू दिया चोन मीटिंगा ते विच रैलियां वर गए काथ सी और मलकी अरजन खडगे दी रैली तो बाद कॉंगरस पार्टी ने चोना तो पहला शक्ती प् प्रोप दे विच पुछ रैलीयां ता जरूर की तीया ने लेगने रैलीयां उना लीडर आने की तीयां डिडे कैंडिडेट बनना चौन दे सी और अगर नवजोज सिंग सिदू उसे तरह पंजाब चे कांगरस पार्टी दियां रैलियां कर दे रहन दे ते अज पंजाब कांगरस पार्टी दी स्थिती बेतर हो सकदी सी पर हुन इना दिना दे वेच कांगरस पार्टी सीटां दी वंड ते उलजी पई है कांगरस दा संगठन दा पूरा त्यान सीटां दी वंड के में करनी है उस पासे रुज्या होया है और जिमें पंजाब कांगरस दा संगठन द उत्ते वी संतुष्ट नहीं होया पहला कॉंग्रस दा संगठन के की सेटिंग एंपी साड़े जेतू कोड़े ने हलाकि ग्रीन सिगनल मिलिया जदों रिवनीद बिटू झाड़ के चले गए बीबी परनीत का और पाजपाच शामल हो गए उस तो बाद तुरंट ग्रीन सिगनल सारे सेटिंग एंपी आनो मिलिया कॉंग्रस पार्टी वलों है मन्या जा रहे है कि हुनों ना दिया टेकता नहीं कट दे पर चार पंच छे सेटिंग एंपी चाड़ के बाकी सीटावी कॉंग्रस पार्टी जे तूचे रहे हैं दे तौर ते एलान करने वेच हाज़े तक काम्याब नहीं हुई होना नवजोज सिंग सिदू दी गैर हाजरी 2004 तो बाद पहली वारा है और मैंनू जित तक जानकारी है नवजोज सिंग सिदू मजबूरीच क्रिकड़ दी कमेंटरी करने गए ने और कितना किते कांगरस दे ओ लीडर जेड़े केंदे सी नवजोज सिंग सिदू दी लोड नहीं उंपने दम ते पंजब चे नवजोज सिंग सिदू तो बिनावी कांगरस पार्टी जता लांगे उन्हाद सब तो बड़ा चैललेंज़ पंजब कांगरस दे संगठन दे उन्हां लीडर नहीं इंट्रां ते जिड़े केंदे सी नवजोज सिदू दी परचार करके मीटिंगा करके पार्टी दा नुक्सान होंदा है अगर ता कॉंग्रस दा सिंगठन एकल्ला लड़के अपने दम ते कॉंग्रस नो जिता गया फिर ता ये गल पंजाब पर चलत हो जानी है कि कॉंग्रस नवजो सिंग से दू बिना जिते गी हाँ आगर आम अदमी पार्टी न गट जोड हो जानी है फिर कोई सीटन जित देने ते फिर ओ ता अगल वखरी हो जानी है पर अगर एकल्ले लड़के कॉंग्रस कॉज सीटन जिता जानी है ते फिर ओदेना कॉंग्रस दे संगठन नो शाबाशी देनी बन दी है कि तुसी जो क्या सी उक कर वखाया पर जितो तक हलात ने नवजोज सिंग से दू दी टीम दे जन्ने आगू सी उना सारे नू संपर्क कीते जारे ने वक वक कांगरस दे लीडरां बलो यह इज़ कई नविजोर्थ सिंघ्भ सिद्धू दी टीम नू तोडन दे भी यतन होरे ने कि उस सारे लीडर जड़ी नवजोर्थ सिद्धू नाल चाल दे सी और सादे नाल आ जान ताकि 80 तकड़े होजिये पर हाले तक नवजोज सिंग सिदू दी जड़े टीम दे जड़े लीडर ने कई साब का वदायक ने कई वड़े काद दे समाज सेवक ने उस सारे लोग नवजोज सिदू दे नाल ही कोई न कोई फैसला करने इस तरह दिया उमीदा ने कि ओ कांगरिस पार्टी दी चढ़ दी कलाली तक आम कर रहे ने क्योंकि नवजोज सिंग सिदू दी इशारा है जो जानकारी मिली है कि तुसी कांगर्ज सिदू दी मजबूती ली काम कर दे रहो पर नवजोज सिंग सिदू दी गैर हाजरी दा सिदे तो और ते पर बहाब आँदे दिनादे वेच खोर नजर आएगा क्योंकि नवजोज सिदू दी डिमांड इस वक्त सारे उमीदवारानू है सारे उमीदवार चौंदे ने के अजिहा चेरा साडे मंचा ते साडेली वोट मंगे जिड़ा इमानदार है पंजाब दे मुद्यां दी लड़ाई लड़दा है उन दे दिनाच नवजोज सिदू दी कमी जरूर पंजाब दिया चोणाच नजर आएगी और कांगरस नू किते ना किते उना लीडरानू जिड़े केंदे सी के नवजोज सिदू दो बिनासी जितांगे उना दे पर ख़दावी समय सो बड़ी दिल्चस्प स्थिती बनेंगी बाकी नवजोज सिदू दी गैर हाजरी दा असर की पएगा हले होर इंतजार करिए जिमें जिमें चोन ख़ड़ा पखेगा नवजोज सिदू दी गैर हाजरी दा असर है जिड़ा उ महसूस होंदा रहेगा उन जगर मैं आंकड़ें दे हिसाब नाल गल करां ते नवजोज सिदू जदो दोजार चार्च पाजपाच आए ते 2004, 2007, 2009, 2012 पार्टी जनता पार्टी नो वड़ा फाइदा वोड़ शेर दे रूप च मिलिया और जदो 2017 तो पहला हों कांग्रस च गए ते कांग्रस नो भी वोड़ शेर दे रूप दे विच वड़ा फाइदा मिलिया ते बड़ा दिल्चस्प नतीजा पंजाब जो निकल सकता है नवजो सिंग सिदू दी गैर हाजरी दा तो मैं केंदा कुजनी एक जून नो वोटरां दे फत्वे दा इंतजार कर दे हैं क्योंकि नवजो सिंग सिदू पंजाब दे मुद्यानी लड़ाई लड़न वाला करदार है और वड़ी गिनती लोग पंजाब दे नवजो सिदू नो पसंद कर देने क्योंकि पंजाब पिछे नवजो सिंग सिदू ने काफी कुछ कुरबान भी कीता है और आजे वी गल साबत होगी के अगर नवजो सिंग सिदू केंदा सी के मैं करोड़ा रपए छड़ के आया पंजाब पिछे पंजाब दे मुद्या पिछे आजो गल साबत होगई के मजबूरीच किमेंटरी करन नवजो सिदू दू गया है ते अगर ओ पिछले लम्मा समा कमेंटरी करदा रेंदा टीवी च जानदा रेंदा ते करोणा रपए नवजो सिंग से दू दे परवार चाउने सी ते सियासत करके ओ कारोबार बंद होया ते आज परवार आर्थिक संक्रट चाया कि उनना दी तरम पतनी गंबीर तो और ते ब करके लोडा करके नवजो सिंग से दूनों कमेंटरी करन दा फैसला कीता गया क्योंकि पंजाब दे बहुते कॉंगरस दे लीडर संगठन दे चौंदे सी के असी अपने दम ते चोना चलंगी है उन्ज अगर कॉंगरस दा संगठन या पार्टी दी हाई कमान नवजो सिंग स दूनों चोन परचार ते सदेगी कटगड़ पंजाब ते इमानदार चेरें ली नवजो सिंग से दू परचार कर सकते ने दला जी अग्यवदी अगला सवाल जड़ा है काफी खास है हूं दी चड़ी सियासत चाल रही है अगर उसनों आसी देख देयां Congress Party दे दो sitting Member Parliament आते आमादमी Party दे एक sitting Member Parliament सो Shield Ring को दे पार्ती जनता पार्टी विच जान तो बाद फिर तो कही तरह दिया चर्चावा ने के आज ज़दा दिन भी बहुत खास हो सकता है आज जिया कल दे विच मुड़ तो कई होर जो है लीडर पार्ती जनता पार्टी विच शामिल हो सकते ने सो यह जड़ी है चर्चावा ने डला जी इसनों अपा सिर्फ चर्चावा दे तो औरते देखिए या फिर इसनों लेके कोई अधिकारित जानकारी भी है इस दोपर तुसे की करना चाओगे या फिर हर कोई अपने अपने अनुमान ही लगा रहे है देखो ए चर्चा भी है पंजाब दे विच के डॉक्टर तरमवीर गांधी कॉंग्रस चाशामिल हो सकते ने अपने चर्चामा पिछले 2-3 दना तो लगातार चाल रही है ने के सुषील कुमार रिंकू दे पार्ति जन्ता पार्टी दे वेच शामल होन तो बाद कई कॉंसलर जेडे पहलां सुषील कुमार रिंकू दे नाल कांग्रस पार्टी सी डेडे आम आदमी पार्टी चागए स कई कॉंसिलर हुण पार्टी जंता पार्टी चाह सकते ने हलाकि ये चर्चामा ने पर की ओ शामल हुंदे ने क्योंकि पंजाब चामा आदमी पार्टी दे सरकार है और ये मन्या जानदा है कि कार्पोरेशना बोड़ा निगमा दिया चोणा सत्ता तेरे जादा जेतद है क्यो जलंदर दी स्यासत काफी जादा बदलेगी ये दे नार तिक्खा मुकाबला जलंदर दे वेच बनेगा ये चर्चामा ने उस तो लावा ये चर्चामा भी ने के साथ सीटां ते हजे पार्टी जंता पार्टी ने अपने उमीदवार नहीं लाने सो आज कल दे वेच इना सीटां दे उत्ते वी दूसरियां पार्टी ने लीडर पार्टी जंता पार्टी ते शामल हो सकते ने हलाकि पार्टी जंता पार्टी दा काडर कई लीडरां दी पार्टी दे वेच शमूलियत तो खुश नहीं है उन्हानु लगदाए कि ये देनाल जड़ा पार्टी दा काडर है उदा मनोबल डिगएगा क्योंकि कई अजेहे लीडर पार्टी जनता पार्टी देवेच आये ने जिना दे खलाफ पार्टी दा काडर लगा तार संगर्श करदा रहा है जदों कॉंगरस दी सरकार सी तो इस करके ओदे देना देवेच पार्टी जनता पार्टी भी सोच सोच के दूसरे लीडरानों अपनी पार्टी देवेच शामल कराएगी सिर्फ वड़े टेक्टां देड़े दावेदार ने उना दी शमूलियत देनार पंजाब दी सियासाच तबदीली होनी है अगर आम ओ विरोध कर चुके ने कि ऐसी पेंडाच पार्टी जनता पार्टी दा विरोध करांगे तो इवी चनौती पार्टी जनता पार्टी देले ही वड़ी है कि इस तो किमें पार पाया जावे प्रवाव पार्टी देले ही जो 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 गल्ला गई आने इस ता पंजाब हर्याणा आते दिली दी सियासत देओ पर किस तरह दा असर पैंदा तुसी वेग देओ आखिर किस तरह दा परभाव पाएगा इना रैली आंदा हुन्दी सियासत ते देखो दिली दे वेच इंडिया गठ जोड़ दी महा रैली होई राहुल गांदी प्रेंका गांदी मल्क अरजन खडगे उदव ठाकरे फारुक अब्दुल्ला अखिलेश जादव तजस्वी जड़े की तजस्वी जड़े की तजस्वी जादव डेप्टी मुखमंत्री र जाएंप से इंडिया गठ जोड़ दी रैली उन्हांने दब के सियासी निशाने प्रदान मंत्री द्रिंदर मोधि ते विने ये किया गया के पाजपा दी सर्कार करप्त है, ऐलेक्टोरल बॉंड दे जरिये करप्शन कीती है, एक चिया गया के दूऍच जाने, एक गया के स प्रदान मंतरी निरिंदर मोदी ते तिक्खे हमले की ते और ऐथो तक रैली दे मंच तो पगवन तमान ने किया कि पता नहीं निरिंदर मोदी नू चा बनाओनी वी यूँ दी आए कि नहीं और उना नू जुमले बाद लीडर करार दाता दूजे बसे मेरड दे विच रैली ह लडाई लड़ रहे ने और करप्ट लोकां ते उनना दी सरकार कारवाई कर रही है तो असी करप्शन दे खलाफ लड़ रहे हैं करप्ट लोकां नू अंदर कर रहे हैं करप्ट लोकां नू घरफतार कर रहे हैं और विरोधी तेराने डिडिया ओ करप्ट लीडरा नू बच अंदर मोदी इंडिया गट जोड नू करप्ट कहरे सी सो करप्शन अर्विंद केद्रीवाल दी घरफतारी तो बाद मुद्दा बन गया पीजेपी और अजंसियां दावाय कि अर्विंद केद्रीवाल ने करप्शन कीती है और इलेक्टारल बॉंड केंदे ने के शराब पॉ एंडिया गट जोड कहरे है कि ओ गार्फशन बीजेपी टी है जो एक तरीक के नाल भी जैपी कॉंगरस और इंडिया गट जोड ते करप्शन दे इलजाम लारी है और विरोधी तिरह तो सरकार ते इल्जाम ला रही है एक गल साफ होगी के एक पासे इंडिया गट्स जोड और इक पासे एंडी एदा गट्स जोड तो डो गट्स जोडां देवे चाले वड़ी लड़ाई पड़ी जंग इलजामद पदर बहुत उपर तक चले आगया और सारे लीडर आपने आपनो सच्छा शुच्छा आते होगी के दिली दे विच हर्याने दे विच पंजाब पार्टी जंता पार्टी दा रा असान पिछली वार जिन्ना नहीं रहेगा दिलीच बीजेपी पिछली वारी सत्ते सीटा जित्ती क्योंकि कांग्रेस अलग लड़े आप अलग लड़े इस वार दिलीच कठे ने कांग्रे पर बीजेपी दस सीटां जिती सी इस वार टक करा है पंजाब च अकाली दल और बीजेपी दा गट जोट टुट गया बीजेपी कांगरस दे कुछ लीडरानू पटके लेगी स्यासी तारते यह ओ आप चले गए बीजेपी पर पंजाब च तेरा सीटां ते एक पास से ता बीजेपी नू क्रिश्मा करना पाएगा तो इसकर के इंडिया गट जोट दी डिडिये रैली होई है ओ दे नाले ना तिना सूब्यां दे विच भी प्रभाब जाएगा देश दी स्यासच भी प्रभाब जाएगा और निरिंदर मोदी डिडियां गल्ला कह रहे ने वक वक उना दे पाशन भी टेले विजिना ते आरे ने तो निरिंदरोमोदी डिडिडिये इलजाम तर्क श्रभाभ पाएगा तो विखनाली स्यती रहेगी कि बंडा की है सारी है तेरा अपनी अपनी गाल रख रह रही हैं तो फैसला लोका ने करना है लोग स्याने ने एक आता उसको अंदर कर दो कॉंग्रिस पार्टी के खाते फ्रीज कर दो किसी के नेता फ्रीज कर दो ऐसे जीत लोगे हम वह पते नहीं हैं हम वह पते नहीं हैं जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे आधियों को कह दो अपनी उकात में रहें वो अपना आपा खो बैटे हैं और मेरे प्यारे देश्वासियों मैं कहता हूँ मोधी की गारंटी कहती है में मोधी का मंत्र है ब्रस्टाचार हटाओ वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ ये चुना इन दो खेमों की लराई है एक खेमा एंडिये का जो ब्रस्टाचार हटाने के लिए मैदान में है दूसरा वो खेमा जो ब्रस्टाचारियों को बचाने के लिए मैदान में फैसला आपको करना है बहुत बहुत तानवाद डला जे तो अड़ा इनस सारी खबरां दे ओपर पूरा कपड़ चान करन दे लिए और पूरी जानकारी दर्शकानाल सांची करन दे लिए दर्शकान दावी तानवाद कादियां प्रोग्राम देनाल जुड़े रहें दे लिए इसे देनाल मेनू यानि के हर्जोत कौन विद्यो जी इजासत तानवाद बहुत बहुत